Hello friends, welcome back to my channel. आज जो हम notification डिस्कस करने वाले हैं, इस notification में हम लोग सारी चीज़ें देखेंगे, राइट। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ऑन टाइम गवर्नमेंट जॉब का notification मिलते रहे। क्योंकि मैं इस चैनल पे पर डे वन या टू गवर्नमेंट जॉब का notification अपलोड कर ही देता हूँ, तो इससे आपको अच्छी खासी बेनिफिट्स मिलने वाली है, राइट। तो चलिए देखते हैं इस notification को। आप देख सकते हो ये notification जो है आपका राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइज़र लिमिटेड में आई हुई है और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये वैकेंसी आपका जो है अप्रेंटिस वाला है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है रिक्रूटमेंट एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग के लिए, तो इसमें जो है मिनिमम एज आपका 25 ईयर होना चाहिए और आपका रिजल्ट जो है वो 50% एटलीस्ट होना चाहिए सभी प्रोफाइल के लिए। और इसमें जो है इस प्रोफाइल के लिए यदि यहाँ पे ट्रेनिंग ड्यूरेशन देखें तो आपका जो है 14 मंथ का ट्रेनिंग होगा और टोटल वैकेंसी इसमें 10 है। और यहाँ पे ए ओ सी पी ट्रेनिंग के लिए देखें तो इसमें जो है 25 ईयर मिनिमम एज होगा और परसेंटेज आपका सेम ही होगा सभी प्रोफाइल के लिए। और इसमें जो है ट्वेल्व मंथ का आपका जो है ट्रेनिंग ड्यूरेशन होगा और यहाँ पे सिक्सटी वैकेंसीज इसमें हैं। और अकाउंट एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग के लिए देखें तो इसमें जो है आपका मिनिमम ट्वेंटी फाइव ईयर होना चाहिए और यहाँ पे आपका परसेंटेज सभी में सेम ही है। और यहाँ पे जो है ट्रेनिंग ड्यूरेशन आपका फोर्टीन मंथ का होगा, टोटल वैकेंसी इसमें टेन है। और मेडिकल लैब पैथोलॉजी ट्रेनिंग के लिए देखें तो इसमें जो है ट्वेंटी वन मिनिमम एज होगा और फिफ्टी परसेंट आपका जो है रिजल्ट होना चाहिए और ट्वेल्व मंथ का ये आपका ट्रेनिंग ड्यूरेशन होगा और फाइव वैकेंसी इसमें है। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे इसमें जो है यहाँ पे डिप्लोमा के लिए देखें तो इसमें जो है आपका सभी में आपका मिनिमम एज जो है सेम ही है और परसेंटेज भी सेम ही है और आपका ट्रेनिंग ड्यूरेशन भी सेम ही है। और यहाँ पे जो है यदि डिप्लोमा केमिकल में यदि वैकेंसी देखें तो इसमें जो है फोर वैकेंसीज हैं, कंप्यूटर में फाइव वैकेंसीज हैं और इलेक्ट्रिकल के लिए फाइव वैकेंसीज हैं और मैकेनिकल के लिए फाइव वैकेंसीज हैं। टोटल आपका वन हंड्रेड फोर वैकेंसीज हैं। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे क्वालिफिकेशन, तो आप यहाँ पे देख सकते हो recruitment executive human resource training के लिए देखें तो इसमें जो है आपका मिनिमम ग्रेजुएट होना चाहिए और साथ में बेसिक इंग्लिश नॉलेज होना चाहिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट के लिए ए ओ सी पी के लिए, तो यहाँ पे जो है आपका केमिस्ट्री से बी एस सी होना चाहिए, साथ में फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स या फिर बायोलॉजी होना चाहिए। और यहाँ पे जो है एग्जीक्यूटिव सॉरी अकाउंट एग्जीक्यूटिव के लिए देखें तो इसमें जो है आपका एच एस सी पास होना चाहिए कॉमर्स के साथ या फिर ग्रेजुएट होना चाहिए और साथ में दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए फाइनेंशियल सेक्टर में या फिर आपका जो है बी कॉम, बी बी ए या ग्रेजुएट होना चाहिए आपका जो है इकोनॉमिक्स से। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे मेडिकल लैब टेक्नीशियन के लिए, तो इसमें जो है आपका एच एस सी पास होना चाहिए साइंस और मैथमेटिक्स से। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है डिप्लोमा, राइट। डिप्लोमा के लिए देखें तो केमिकल के लिए यदि यहाँ पे देखें तो आपका जो है डिप्लोमा होना चाहिए केमिकल इंजीनियरिंग में। और कंप्यूटर में देखें तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग में आपका डिप्लोमा होना चाहिए। इसी तरह जो है इलेक्ट्रिकल में देखें तो यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आपका डिप्लोमा होना चाहिए। और मैकेनिकल के लिए देखें तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपका डिप्लोमा होना चाहिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे एज में कुछ छूट है, तो एस सी एस टी वाले के लिए फाइव ईयर, ओ बी सी वाले के लिए three year, P P W B D के लिए टेन ईयर तक का छूट होगा। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे इसमें जो सैलरी आपका जो है ट्रेनिंग पीरियड में जो मिलने वाला है, क्लास ट्वेल्थ के लिए देखें तो इसमें जो है सेवन थाउजेंड पर मंथ की सैलरी होगी आपका। और यहाँ पे टेक्नीशियन अप्रेंटिस या फिर diploma holder in any stream या फिर सैंडविच कोर्स के लिए देखें तो इसमें जो है एट थाउजेंड पर मंथ की आपको मिलेंगे ट्रेनिंग ड्यूरेशन में। और ग्रेजुएट अप्रेंटिस या फिर डिग्री अप्रेंटिस या फिर डिग्री इन एनी स्ट्रीम के लिए देखें तो इसमें जो है नाइन थाउजेंड पर मंथ के मिलेंगे आपको ट्रेनिंग ड्यूरेशन में। और यहाँ पे जो है आपका सेंटर जो है, सॉरी यहाँ पे ट्रेनिंग प्लेस जो आपका होगा वो आपका जो है ट्राम्बे एंड थाल, ये दो लोकेशन है, यहाँ पे आपका जो है ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ पे जो है हम लोग देख लेंगे मोड ऑफ सिलेक्शन, राइट। तो इसमें जो है कोई भी एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, ओनली आपका जो है क्वालिफिकेशन के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोग के लिए और इसमें कोई भी फ़ी भी नहीं है, राइट। तो आ, अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप लोग यदि एलिजिबल हो तो ज़रूर फॉर्म फिल कीजिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे फॉर्म फिल करना कैसे है। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करना है एंड देन आपको जो है रिक्रूटमेंट को क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है engagement of trade apprentice two thousand twenty one को क्लिक करना है एंड देन आपको जो है एडवर्टाइजमेंट डिटेल को अच्छे से रीड करना है एंड देन आपको जो है एक्सेप्ट को क्लिक करना है। उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई को क्लिक करना है, राइट। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट आपको जो है अपलोड करने होंगे फॉर्म फिल करने वक्त, राइट। और उसके बाद आपको जो है सेवन्थ स्टेप में आपको जो है सेव एंड सबमिट करना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे एट स्टेप में आपका जो है यहाँ पे फॉर्म जो है फिल होके जनरेट हो जाएगा। उसको जो है नाइन स्टेप में आपको जो है यहाँ पे प्रिंट कर लेना है एंड देन आपका फाइनल सबमिट हो जाएगा। और यहाँ पे लास्ट डेट देखें तो इसमें जो है थर्टी फर्स्ट जुलाई से आप जो है सेवन्थ अगस्त तक आप जो है फॉर्म फिल कर सकते हो। तो आपके पास ज़्यादा टाइम है नहीं, जितना जल्दी हो सके आप फॉर्म फिल कर लीजिए। और, और इस notification में कुछ नहीं है। और यदि आपको इस notification में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस notification के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो। तो thank you for watching this video.